कार का भ्रष्टाचार के अंदर लिकर पॉलिसी में लिफ्ट होने के उपर करना था लेकिन जैसे ही यहाँ पे बारा मजे से पहले यहाँ पे हम लोग आ रहे थे तो गुलाम नभी अजाद साहब का लेटर और उनके इस्तीफे को हम लोगों ने मीडिया के अंदर देखा तो आज की हमारी प्रिसवारता इसी के उपर है और दिल्ली के मसले के उपर कल फिर से हम लोग प्रिसवारता करके अलग से उसके बारे में आप लोगों के बीच में चर्चा करेंगे जैसे मैंने कहा कि अजाद साहब का जो पत्र मीडिया में जो रिलीज हुआ है उसको हम लोगों ने देखा है अजाद साहब कांग्रिस पार्टी के बहुत ही वरिष्ट निता थे और कांग्रिस पार्टी के अंदर और प्रशासन में देश के अंदर प्रदेश के अंदर कांग्रिस पार्टी के माध्यम से उन्होंने बहुत सारे महतुपून पदों को सुशोवित भी किया लेकिन ये बड़े अत्यांत दुख की बात है कि एक ऐसे समय में जब कॉंग्रेस पार्टी राहूल गांधी जी के नित्रित में हमारी अध्यक्षा श्रीमती सोनिया गांधी जी के नित्रित में पूरे के पूरी कॉंग्रेस पार्टी के कारेकरता संगठन सड़क के उपर महंगाई, बिरोजगारी और धुवी करण के खिलाफ लड़ाई लड़ने है हम लोगों ने 4 सिप्टिम्बर को महंगाई पर हल्ला बोल कि राश्ट्रिय रैली हम लोगों ने दिल्ली में रामलीला मैदान में रखा है और 7 सिप्टिम्बर को भारत जोड़ो यात्रा जो की महंगाई, बिरोजगारी और धुवी करण के खिलाफ भाजपा के खिलाफ सीधी सीधी लड़ाई है हम लोगों ने 29 तारीक को 22 प्रेस कॉनफरेंस पूरे के पूरे देश में रखे हैं 5 सिप्टिम्बर को 32 प्रेस कॉनफरेंसे पूरे देश में इसके लिए रखे हैं दुख की बात ये है, अत्यान दुख की बात ये है कि गुलाम नभी अजाद साब ने ऐसे समय में कॉंग्रेस को छोड़ने का और इस लड़ाई के अंदर साथ छोड़ने का फैसला किया है हम ये उमीद करते थे कि ये लड़ाई जो जनता के मुद्दों के लिए हम लड़ रहे हैं महंगाई के मुद्दों के लिए लड़ रहे हैं, विरुजगारी के मुद्दों के लिए लड़ रहे हैं धुवी करण के खिलाफ लड़ रहे है और कॉंग्रेस पार्टी सबसे प्रमुक विपक्षी पार्टी होने के नाते लड़ रही है इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि राहूल गांदी जी सबसे मुखर नेता अगर कोई पूरे देश में है जो विपक्ष की आवाज है तो वो राहूल गांदी है तो ऐसे समय में हम यह उमीद करते थे कि गुलाम नभी अजाद साहब जैसे वरिष्ट नेता कॉंग्रेस के कारे करताओं के साथ मिल करके विपक्ष की आवाज और जनता की आवाज को अपना बल देते दुख की बात ये है कि वो इस आवाज के अंदर अपना हिस्सा नहीं बनना चाह रहे ये बड़े दुख की बात है इतना ही हम लोग आज इसके उपर कहना चाहेंगे अब जैराम रमेश जी इसके उपर प्रतिक्रिया करेंगे शुक्रिया अजे कि अजे अभाज लिए करेंगे टो समुक्रूट अभाज जी जे अजे जी जी इसके इच्छार प्रतिक्रश बड़ेव ऑ्रोज जी इस अभाजर कोश्टू जी इस जी बिड़श्ट राजेश्ट प्रतिक्रिया this has happened when the Congress President, Shreemati Sonia Gandhiji, Shri Rahul Gandhiji, and the entire Congress Party Organization across the country is engaged in confronting, combating, fighting the BJP. on issues of Mehengayi, on issues of Berosgari, and on issues of polarization. The entire Congress Party Organization in the last couple of weeks has been involved in preparing for the Mehengayi Parhalla Bowl rally at Ramlila Maidan on September 4th, which will be addressed by Shri Rahul Gandhiji. Twenty-two press conferences have been scheduled across the country on the 29th of this month. The Bharat Jodo Yatra launch will take place on the 7th of September from Kanya Kumari. Finalization of that launch is also underway. And thirty-two press conferences have been scheduled across the country to project the message of the Bharat Jodo Yatra. So at a time when every congressman and every congresswoman is involved in ensuring that the Mehengayi Parhalla Bowl rally will be a success, and every congressman and congresswoman wants to be a Bharat Yatari, wants to walk along with Shri Rahul Gandhiji on this 3500 kilometer long Bharat Jodo Yatra. It's most unfortunate, most regrettable, that at this point of time, we have had to read this letter that has been released to the press. That's all we want to say for the moment. Tomorrow, Ajay Makinji will address today's scheduled press conference on the liquor policy of the Delhi government. ABP Sanja, Josh Jasba, Janoon.